Hello students, welcome to the session. और आज हम बात करने जा रहे हैं आपके एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर जिसका नाम है लाइफ प्रोसेस। और टेंथ क्लास में ये बहुत अच्छी वेटेज रखता है मार्क्स की, ठीक है। तो लाइफ प्रोसेस आपके साइंस के जो चैप्टर्स हैं उसमें चैप्टर नंबर जो सिक्स है आपका वो लाइफ प्रोसेस ही है, ठीक है। तो हेलो, आई एम ईश्वर विश्वास और स्टार्ट करते हैं अपने LECTURE को। हम्म, हम्म। तो देखो भाई ध्यान से, अब LECTURE को ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले मैं आपको इसमें ये बताऊंगा कि हम इस चैप्टर के अंदर पढ़ेंगे क्या क्या, ठीक है भाई, क्या क्या चीजें हम इसके अंदर पढ़ने जा रहे हैं। तो सबसे पहले हम इसमें पढ़ेंगे इस चैप्टर का INTRODUCTION, और फिर इसके बाद हम बात करेंगे द प्रोसेस ऑफ न्यूट्रिशन की, ठीक है। न्यूट्रिशन क्या होता है थोड़ा सा भी बताऊंगा और डिटेल में हम इनको एक एक करके फिर पढ़ेंगे। इसके बाद रेस्पिरेशन क्या होता है ये भी हम जानेंगे, ट्रांसपोर्टेशन क्या होता है ये भी हम जानेंगे, क्यों ट्रांसपोर्टेशन की हमारे शरीर को जरूरत है, और एक्सक्रीशन क्या होता है ये हम जानेंगे, और हाँ एक्स्ट्रा कॉन्सेप्ट्स जरूर बताऊंगा मैं आपको इस चैप्टर के रिगार्डिंग, ठीक है, कि कौन कौन से एक्स्ट्रा कॉन्सेप्ट इसमें हम पढ़ेंगे। अब स्टार्ट करेंगे INTRODUCTION से, लेकिन थोड़ा थोड़ा मैं इन सभी प्रोसेसेस के बारे में बता देता हूं, ठीक है। तो सुनिए ध्यान से, न्यूट्रिशन क्या होता है, न्यूट्रिशन क्या होता है, क्यों जरूरी होता है न्यूट्रिशन। तो जरूरी क्यों होता है पहले ये जान लेते हैं कि न्यूट्रिशन जरूरी क्यों होता है। तो सुनिए, हम अपनी बॉडी से बहुत काम कराते हैं, या फिर ये कह लो हमारी बॉडी बहुत काम करती है, और सभी काम को करने के लिए बॉडी को एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है। एनर्जी की, बॉडी को चाहिए एनर्जी। अब ये एनर्जी इसको मिलेगी कहां से? ये एनर्जी इसको मिलेगी न्यूट्रिएंट्स की मदद से। न्यूट्रिएंट्स की मदद से हमारी बॉडी को एनर्जी मिलेगी। तो मैं सिंपली ये कह दूंगा कि एक ऐसी प्रोसेस जिसमें कि हम अपनी बॉडी के अंदर न्यूट्रिएंट्स को इनटेक करते हैं, ठीक है, किसको? न्यूट्रिएंट्स को। तो न्यूट्रिएंट्स को इनटेक करने की प्रोसेस को ही हम न्यूट्रिशन बोलेंगे, ठीक है। डिटेल्स में हम जाएंगे, फिलहाल बस इनकी डेफिनेशन जान लीजिए। न्यूट्रिशन क्या होता है? The process of intaking of nutrients. Hmm, hmm. अब इसके बाद रेस्पिरेशन क्या होता है? रेस्पिरेशन होता है break down of food material, ठीक है ना। इसमें क्या होगा? ब्रेक डाउन होगा किसका? फूड का या फिर ऑर्गेनिक कंपाउंड का, ठीक है। Break down of organic compounds.
ऑर्गेनिक कंपाउंड का इनऑर्गेनिक फॉर्म में ब्रेकडाउन होना, breakdown of organic compound into inorganic form by liberating energy. क्या निकालते हुए? एनर्जी को निकालते हुए। साथ में क्या निकलेगी? एनर्जी निकलेगी। ये बात आपको याद रखनी है। अब अगर आप लोग इस बात को लेके भी कंफ्यूज हो कि सर हमें ये तो बता दो एटलीस्ट कि एक मिनट, पेन का कलर चूज कर लेते हैं। हम्म हम्म अगर आप इस बात को लेके भी कंफ्यूज हो कि ऑर्गेनिक क्या होता है और इनऑर्गेनिक क्या होता है, तो देखो बेसिक आइडिया मैं दे रहा हूं आपको साइड में, अगर आप लोग भूल गए हो क्या पता, ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक। देखो भाई, हिंदी में ऑर्गेनिक को बोलते हैं जीवाश्म, ठीक है, जीवाश्म, ठीक है, और ये जीवाश्म नहीं होता है। अब देखो, जीव मतलब लिविंग, तो ऑर्गेनिक सबस्टांस ऐसे होंगे जो किससे लिए जाते हैं? लिविंग से लिए जाते हैं। ऑर्गेनिक किससे लिए जाते हैं? लिविंग से लिए जाते हैं। और इनऑर्गेनिक सबस्टांस लिविंग से नहीं लिए जाते हैं। दूसरा, इनके केमिकल नेचर को अगर मैं बता दूं कि आप केमिकल नेचर को देख के कैसे पता लगाएंगे कि ये ऑर्गेनिक है और ये इनऑर्गेनिक है, तो देखिए भाई ध्यान से सुनिएगा। हम्म, पेन का कलर बदल रहा था, ठीक है, हाँ जी। ऑर्गेनिक में क्या होता है? ऑर्गेनिक में कार्बन के साथ हमें हाइड्रोजन देखने को मिलेगा। ऐसे सभी कंपाउंड्स को हम क्या बोलेंगे? ऑर्गेनिक कंपाउंड्स बोलेंगे। और इनऑर्गेनिक में हमें कार्बन के साथ हाइड्रोजन देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। तो ऑर्गेनिक का एक और नाम है हिंदी में, इसको हम बोलते हैं कार्बनिक, मतलब जो कार्बन से बना हो, और ये होता है ए कार्बनिक, ठीक है। हिंदी में इसलिए बता रहा हूं जिससे कि आप और ज्यादा फैमिलियर हो जाएं इससे। अच्छा, जीवाश्म को ना हम फॉसिल बोलते हैं, फॉसिल। ये मैंने यहाँ थोड़ा सा आउट चला गया था। फिलहाल ऑर्गेनिक क्या है? ऑर्गेनिक लिविंग से लिया जाता है और इनऑर्गेनिक लिविंग से नहीं लिया जाता है, ठीक है। ऑर्गेनिक को हम कार्बनिक बोलते हैं, इनऑर्गेनिक को हम अकार्बनिक बोलेंगे। और ऑर्गेनिक के अंदर हमें कार्बन के साथ हाइड्रोजन दिखेगा, जबकि इसके अंदर हमें कार्बन के साथ हाइड्रोजन नहीं दिखेगा। ये बात आपने याद रखनी है, ठीक है भाई। अच्छा, तो आपका रेस्पिरेशन वाला जो कॉन्सेप्ट है, जो ये डेफिनेशन है, बेसिक लेवल पे हमने जान लिया इसके बारे में। फिलहाल ट्रांसपोर्टेशन की बात करते हैं। अब हमारी बॉडी इतनी बड़ी बॉडी है, हमारी इतनी बड़ी बॉडी है, ठीक है, हमारी बॉडी इतनी बड़ी है, मैं सिर्फ अपनी ही बॉडी की बात नहीं कर रहा हूं, हमसे भी बड़ी बड़ी बॉडी एग्जिस्ट करती है इस अर्थ के ऊपर, और हमसे छोटी छोटी बॉडीज भी इस अर्थ के ऊपर एग्जिस्ट करती हैं। हमारी बॉडी में जो हमने खाना खाया है, ठीक है, मान चलो फूड हमारा इस जगह पर है, बॉडी के इस जगह पर, जहां से हमें एनर्जी मिलनी है। अब यहां से ये एनर्जी हमें ट्रांसफर करनी है इस बॉडी के अलग अलग रीजन तक, अलग अलग रीजन तक, अलग अलग दिमाग तक भी, हाथ के कोने की उंगली तक भी, है ना, पैर के कोने की उंगली तक भी, मतलब हर जगह तक, कोने कोने तक हमें क्या करना है, ट्रांसफर करना है। क्या फूड या फिर कोई भी एसेंशियल न्यूट्रिएंट, ठीक है, जो भी जरूरी चीजें होंगी, उन सभी जरूरी चीजों को हमें क्या करना है, शरीर के एकदम कोने कोने तक पहुंचाना है। तो कोने कोने तक पहुंचाने के लिए एक ट्रांसपोर्ट सिस्टम की जरूरत होगी। किसकी जरूरत होगी? एक ट्रांसपोर्ट सिस्टम की हमें जरूरत होगी। क्लियर है? एक ट्रांसपोर्ट सिस्टम की हमें जरूरत होगी। और इस ट्रांसपोर्ट सिस्टम का यूज करते हुए जरूरी चीजों को बॉडी के कोने कोने तक पहुंचाना, उसी को हम बोलते हैं ट्रांसपोर्टेशन। आई होप आपको समझ में आया होगा यहां तक। इसके बाद बात करते हैं एक्सक्रीशन की। अच्छा, अब एक्सक्रीशन क्या होता है? इस बॉडी के कोने कोने से वेस्ट भी तो बनेगा, गंदगी भी तो बनेगी, उस गंदगी को लेके आना और शरीर से बाहर निकालना। तो शरीर से वेस्ट मटेरियल्स को बाहर निकालने की प्रोसेस को हम एक्सक्रीशन बोलेंगे। The process of removal of waste products और एलिमेंट्स फ्रॉम द बॉडी, ठीक है, उसी को हम बोलेंगे एक्सक्रीशन। एक्स्ट्रा कॉन्सेप्ट्स क्या है वो तो मैं तुम्हें टाइम टाइम पे ही दूंगा, जैसे जैसे मैं तुम्हें पढ़ाता रहूंगा उसके दौरान मैं आपको सभी एक्स्ट्रा कॉन्सेप्ट्स के बारे में बताता रहूंगा, तो घबराएं नहीं। हम्म, हम्म। अच्छा, तो ये सब थी जो हमें इस चैप्टर के अंदर पढ़ना है, और ये बताना जरूरी इसलिए भी है जिससे कि हमें एटलीस्ट ये पता हो कि हम पढ़ेंगे क्या, हमें पढ़ना क्या है चैप्टर में, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं इसके INTRODUCTION के साथ। तो INTRODUCTION के बारे में हम जानेंगे, ठीक है, तो ध्यान से सुनिएगा INTRODUCTION के बारे में। मैं एक ब्लैक स्क्रीन लेना चाहूंगा जिससे कि आप लोग इस चीज को अच्छे से समझ पाए, और फिर हम एनसीईआरटी क्वेश्चंस भी करेंगे, ठीक है भाई। हम्म, फिर हम करेंगे एनसीईआरटी क्वेश्चंस भी। फिलहाल INTRODUCTION कराता हूं आपका इस चैप्टर से।
INTRODUCTION. देखिए भाई, लाइफ प्रोसेस क्या है उससे पहले ये जान लो कि किसी को हम एलाइव कब बोलेंगे, ठीक है, एलाइव कब बोलेंगे कि ये जिंदा है, कि ये लिविंग है, कि इसके अंदर लाइफ है। तो जिसके अंदर लाइफ हमें देखने को मिलेगी, ऐसे ऑर्गेनिज्म जिनके अंदर क्या प्रेजेंट है, लाइफ प्रेजेंट है, उसी को हम एलाइव बोलेंगे। हम्म, अब ये एलाइव है भी क्यों? तो देखो भाई, सभी की बॉडी के अंदर एक यूनिक ऑर्गेनाइजेशन होता है, एक यूनिक ऑर्गेनाइजेशन होगा किसका? वेरियस मॉलिक्यूल्स का, ठीक है, वेरियस मॉलिक्यूल्स का। तो बॉडी के अंदर अलग-अलग मॉलिक्यूल्स होंगे, जैसे कि मॉलिक्यूल 1, ठीक है, मॉलिक्यूल 2, मॉलिक्यूल 3, आपस में इन्होंने कुछ एक ऑर्गेनाइजेशन इस तरह का किया है और इनके ऑर्गेनाइजेशन से आपस में यहाँ पर हमें देखने को मिल रही है एक रिएक्शन। क्या देखने को मिल रही है? एक रिएक्शन। तो ये मॉलिक्यूल आपस में रिएक्शन करते हैं और क्या पैदा करते हैं? रिएक्शन करने के बाद ये पैदा करेंगे तरह-तरह की प्रोसेसेस। इनके ही रिजल्ट में हम तरह-तरह की प्रोसेसेस को देख पाते हैं, जैसे कि, जैसे कि, अ, ग्रोथ, क्या देख पाएँगे हम? ग्रोथ, ठीक है। और जो भी रिएक्शन चलते हैं इनको हम मेटाबॉलिज्म बोलेंगे। मेटाबॉलिज्म दो तरह का होगा, ठीक है। कॉन्शियसनेस भी हम इनके अंदर देख पाएँगे, कॉन्शियसनेस, ठीक है। रिप्रोडक्शन हम इनके अंदर देख पाएँगे, ठीक है, रिप्रोडक्शन देख पाएँगे। तो ग्रोथ है, मेटाबॉलिज्म है, कॉन्शियसनेस है, रिप्रोडक्शन है, हम्म, और लोकोमोशन है, एडप्टेशन है, एटसेट्रा एटसेट्रा, ठीक है। देखो भाई, जिनके अंदर हमें ये सब फीचर्स देखने को मिल रहे हैं, लाइक ग्रोथ देखने को मिल रहा है, मेटाबॉलिज्म देखने को मिल रहा है, कॉन्शियसनेस देखने को मिल रही है, रिप्रोडक्शन देखने को मिल रहा है, लोकोमोशन देखने को मिल रहा है, एडेप्टेशन इत्यादि आदि चीजें हमें देखने को मिल रही हैं, उसी को हम लिविंग बोलेंगे। नॉन लिविंग के अंदर ये सब चीजें हमें देखने को नहीं मिलेगी। नॉन लिविंग ना तो ग्रो करता है, ना उसके अंदर कोई केमिकल रिएक्शन चलेगी, ठीक है, और ना ही वो सोच समझ सकता है कुछ भी, ना ही वो अपनी संतान पैदा कर सकता है नॉन लिविंग, ठीक है, और ना ही वो लोकोमोशन कर सकता है, एक जगह से दूसरी जगह खुद से मूव नहीं कर सकता है, ना ही वो एडप्ट कर सकता है, एनवायरनमेंट के हिसाब से खुद को ढाल सकता है। लाइक अभी अगर गर्मी पड़ रही होगी, गर्मी पड़ रही है तो होता क्या है, गर्मी पड़ रही है तो हम उस तरह के कपड़े पहनते हैं या फिर इस तरह से जीते हैं कि हम गर्मी में अच्छे से खुद को सरवाइव कर पाए, खुद को ढाल पाए। और अगर सर्दी की ही बात करें तो हमारा लाइफ स्टाइल सर्दियों में थोड़ा अलग होता है और गर्मियों में अलग होता है, हमारे कपड़े अलग हो जाते हैं। अब मैं अगर अपनी ही बात नहीं कर रहा हूँ और लिविंग बींग्स को भी अगर मैं ध्यान में रखता हुआ चलूं तो आप देखेंगे कि सर्दियों के टाइम पे जो जो पोलर बियर्स हैं, पोलर बियर्स, ठीक है, पोलर बियर्स जो हैं, पोलर बियर छिप जाते हैं सर्दियों के टाइम में जाके कहीं छिप जाएंगे पोलर बियर्स, जो सफेद भालू होते हैं। और इस प्रोसेस को हम विंटर स्लीप बोलते हैं, ये आपके लिए एक्स्ट्रा है। उस प्रोसेस क्या बोलते हैं हम? विंटर स्लीप बोलते हैं, ठीक है। और ये आपके लिए एक्स्ट्रा कॉन्सेप्ट है, ठीक है, याद रखना। मैं बस ये चीज आपको इसलिए बता रहा हूं कि एडेप्टेशन करते हैं जीव अपने आप को सरवाइव कराने के लिए, ठीक है। अच्छा, यहां तक की बातें जो थी वो लाइफ के रिगार्डिंग थी। अब किसी को अगर जिंदा रहना है तो वेरियस प्रोसेस उसके अंदर चलती हैं जिसकी वजह से वो जिंदा रह सकता है। तो जिंदा रहने के लिए जो वेरियस प्रोसेस उसके शरीर में चलती हैं उन्हीं को हम लाइफ प्रोसेसेस बोलते हैं। और कौन कौन सी प्रोसेस पढ़नी है हमें, अभी मैंने बताया कौन कौन सी पढ़नी है। एक तो न्यूट्रिशन पढ़ना है, अगर खाएगा नहीं तो कैसे काम चलेगा, है ना। एक तो न्यूट्रिशन जरूरी है उसके शरीर के लिए, जिंदा रहने के लिए। रेस्पिरेशन जरूरी है, मैंने बताया था रेस्पिरेशन क्या होता है, ठीक है। और मैंने बताया ट्रांसपोर्टेशन जरूरी है, ठीक है, ट्रांसपोर्टेशन मतलब उसको जिंदा रहने के लिए ये सब चीजें चाहिए। और एक और मैंने बताया था एक्सक्रीशन। तो ये सब प्रोसेसेस हमें पढ़नी है इस चैप्टर में। ये चार प्रोसेस पढ़नी है इस चैप्टर में। ये चार प्रोसेस किसी को जिंदा रखने के लिए बहुत ज्यादा जरूरी बन जाती है, इसीलिए हम इनको क्या बोलते हैं, लाइफ प्रोसेस बोलते हैं। I hope अब तक आपको पता चल गया होगा कि लाइफ प्रोसेस क्या होता है, है ना भाई, कि लाइफ प्रोसेस क्या होती है, लाइफ क्या होती है और लिविंग के क्या क्या कैरेक्टर हैं, ये भी आपको पता चल गए कि लिविंग के अंदर हमें कौन कौन से कैरेक्टर देखने को मिलेंगे जो कि नॉन लिविंग के अंदर हम हमें देखने को नहीं मिलेंगे। ठीक है भाई, I think आपको यहां तक पता चल गया है। अब इसके बाद कुछ और इंफॉर्मेशन मुझे देनी है, थोड़ा सा हम और डिटेल में जाएंगे, ठीक है भाई। तो सुनो ध्यान से, देखो मैं ट्रांसपोर्टेशन की बात को थोड़ा सा और खोलना चाहूंगा। ट्रांसपोर्टेशन वाली बात को मैंने आपको बताया था ट्रांसपोर्टेशन क्या होता है।
प्लांट्स में और हमारे अंदर जो बड़े शरीर हैं जिनके, उनके अंदर ट्रांसपोर्ट करने के लिए एक सिस्टम मौजूद होता है, जिसको कि मैं नाम दे रहा हूं वैस्कुलर सिस्टम। क्या नाम दे रहा हूं? वैस्कुलर सिस्टम। अभी के लिए वैस्कुलर सिस्टम को साइड में रखते हैं, हम्म, हो जा भाई साइड में, ठीक है, साइड में कर दिया। इसके बाद अगर मैं छोटे जीवों की बात करूं, किसी यूनिसेलुलर जीव की बात करूं या फिर किसी फ्लैट वॉर्म की बात करूं, ठीक है, मतलब जिनकी एंटायर बॉडी एनवायरमेंट के कांटेक्ट में हो। किसके कांटेक्ट में हो? एनवायरमेंट। अगर आपको नहीं पता है एनवायरमेंट क्या होता है तो एनवायरमेंट हमारी सराउंडिंग होती है। तो जिनकी बॉडी कंप्लीटली एनवायरमेंट के कांटेक्ट में होती है, उस बॉडी में जो ऑक्सीजन का लेन देन है वो कौन सी प्रोसेस से हो जाएगा? वो हो जाएगा सिंपल डिफ्यूजन से। तो उनके अंदर जो ट्रांसपोर्ट का सिस्टम है, जो डायरेक्ट ऑक्सीजन पहुंचानी है, सॉरी हाँ, CO2 बॉडी से निकल जाएगी और O2 बॉडी के अंदर जाएगी। कौन सी प्रोसेस से? सिंपल डिफ्यूजन से। अगर आपको नहीं पता है डिफ्यूजन क्या होता है तो मैं रिपीट कर देता हूं डिफ्यूजन क्या होता है। डिफ्यूजन होता है movement of particles from higher concentration, ठीक है, higher concentration to lower concentration, ठीक है, हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन की तरफ। मांग, अब आप खुद देखो एनवायरमेंट में ऑक्सीजन कितना परसेंट होता है? 21% ऑक्सीजन होता है। CO2 0.01 या 0.1% होता है CO2। तो एनवायरमेंट में तो O2 की कंसंट्रेशन ज्यादा है और CO2 की कंसंट्रेशन क्या है? कम है। और हमारी बॉडी, हमारी बॉडी के अंदर, अगर मैं इसकी बॉडी के अंदर की बात करूं डिटेल में, तो देखो भाई इसकी बॉडी के अंदर क्या प्रोसेस चल रही है। इसकी बॉडी के अंदर एक प्रोसेस ऑफ रेस्पिरेशन चल रही है जो कि इस तरह से है, C six H twelve O six plus six O two, ठीक है। आफ्टर दैट रिएक्शन क्या बनता है? Six H two O plus six C O two plus energy इसको मिल जाती है, ठीक है। फिलहाल मैं आपको समझा क्या रहा हूं, हमारी बॉडी के अंदर एक ऐसी रिएक्शन चल रही है जिसकी वजह से हमारी बॉडी के अंदर CO2 की कंसंट्रेशन बढ़ती जा रही है। तो मैं ये कह सकता हूं कि इसके शरीर के अंदर CO2 क्या है, बहुत ज्यादा है, और O2 क्या है, कम है। तो इसीलिए ऑक्सीजन बाहर से कहाँ आएगी, इसके शरीर के अंदर आएगी, मतलब अपनी हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन की तरफ आएगी। और इसी प्रोसेस को क्या बोलते हैं हम, डिफ्यूजन बोलते हैं। तो यही बात मैं आपको बता रहा था कि कैसे डिफ्यूजन से जो एक्सचेंज हो जाता है कुछ लोअर ऑर्गेनिजम्स के अंदर। किसके अंदर? लोअर ऑर्गेनिजम्स के अंदर, ठीक है। जबकि अगर आप बात करो हायर ऑर्गेनिजम्स के अंदर, जैसे कि हम, हमारा शरीर बहुत बड़ा होता है, हमारी बस स्किन ही एनवायरनमेंट के कांटेक्ट में होती है, जबकि अंदर के ऑर्गन्स एनवायरनमेंट के डायरेक्ट कांटेक्ट में नहीं होते हैं, ठीक है। फिलहाल तो आपको मैंने ये बता दिया कि ये जो लोअर ऑर्गेनिज्म है, इनकी जो बॉडी है वो डायरेक्टली कांटेक्ट में है किसके? एनवायरनमेंट के, वो डायरेक्टली कांटेक्ट है टू द एनवायरनमेंट, ठीक है। तो इनके शरीर में किसी ऐसे सिस्टम की जरूरत नहीं है कि इनकी एक एक अंग तक हमें ऑक्सीजन को पहुँचाने के लिए किसी सिस्टम की जरूरत पड़ेगी, ऐसा कुछ भी नहीं है। इनकी बॉडी में जो चीजों को पहुँचाने करने का काम है वो डिफ्यूजन की प्रोसेस से हो जाता है। और डिफ्यूजन क्या है ये मैंने बता दिया, ठीक है ना। कौन से जीवों में होगा ये? लोअर ऑर्गेनिजम्स में होगा, ठीक है। लोअर ऑर्गेनिज्म कौन से होते हैं? जो सिंपल ऑर्गेनिज्म होते हैं। आपने ये lower organism, higher organism ninth class में पढ़ लिया होगा। अगर डाउट फिर भी रह जाता है तो मेरे से बोल देना, मैं ये डाउट भी क्लियर कर दूँगा, ठीक है। फिलहाल अगर बात करें हायर ऑर्गेनिजम्स की, ठीक है, अगर मैं बात करूँ हायर ऑर्गेनिजम्स की, तो हायर ऑर्गेनिजम्स के अंदर जो डिफ्यूजन है, जो डिफ्यूजन है वो अकेला इतना केपेबल नहीं है कि उसकी मदद से ही जो ऑक्सीजन है और अदर मटेरियल है वो ट्रांसपोर्ट हो जाए बॉडी के पास तक। डायग्राम से बताऊँगा तभी आपकी समझ में आएगा, तो सुनिए ध्यान से। आप खुद देखें, हमारी जो बॉडी है, ठीक है, हमारी जो बॉडी है, हमारी बॉडी की जो स्किन है सिर्फ वही एनवायरनमेंट के डायरेक्ट कांटेक्ट में है, ठीक है, बस ये स्किन है वो ही एनवायरनमेंट के डायरेक्टली कांटेक्ट में है। जबकि अगर मैं बात करूँ अपनी बॉडी किसी अंदर वाले हिस्से की, लाइक स्टमक की ही बात करूँ मैं, ठीक है, मैंने एग्जांपल में लिया है स्टमक। अगर मैं स्टमक की ही बात करूँ तो हमारा स्टमक एनवायरनमेंट के डायरेक्ट कांटेक्ट में नहीं है। तो यहाँ तक अगर मुझे ऑक्सीजन पहुंचाना है, यहाँ तक अगर मुझे ऑक्सीजन पहुंचाना है तो मुझे किसी ट्रांसपोर्ट सिस्टम की हेल्प लेनी पड़ेगी, ट्रांसपोर्ट सिस्टम की हेल्प लेनी पड़ेगी। और उस ट्रांसपोर्ट सिस्टम को मैंने एक नाम बताया था, क्या बोला था मैंने? वेस्कुलर सिस्टम। क्या बोला था? Vascular system. दूसरी एक और बात भी है कि डिफ्यूजन जो है वो बहुत ही स्लो प्रोसेस है और हमें ये जो ये ट्रांसपोर्ट करना है बहुत फास्टली करना है, तो अकेला डिफ्यूजन इतना काबिल नहीं है कि ये पहुँचा दे हमारी जरूरी चीजों को दूसरे ऑर्गन तक, जो कि एनवायरनमेंट के डायरेक्ट कांटेक्ट में ही नहीं है। क्लियर है? तो आई थिंक आप इस बात को याद रखेंगे।
अब इसके बाद अब हम एनसीईआरटी क्वेश्चंस करते हैं, ठीक है, एनसीईआरटी क्वेश्चंस करके देखते हैं। तो मैंने एनसीईआरटी क्वेश्चंस आपके सामने पेश किए हैं, जो कि देखो यहाँ तक जो इंट्रोडक्शन वाला पार्ट है, यहाँ तक कौन कौन से क्वेश्चन फंस रहे हैं एनसीईआरटी के, तो वो देख लीजिए। पहला क्वेश्चन है, why is diffusion insufficient to meet the oxygen requirement of multicellular organism. जो मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म होते हैं, देखिए यूनिसेलुलर जो होते हैं, यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म्स को हम लोअर ऑर्गेनिज्म की कैटेगरी में रखते हैं, ठीक है, और मल्टीसेलुलर इन, इन यूनिसेलुलर से तो हायर ही होते हैं। जो मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म होते हैं वो यूनिसेलुलर से क्या होते हैं, हायर होते हैं, ठीक है, हायर। ये बात आपने डाइवर्सिटी इन लिविंग ऑर्गेनिजम्स जो कि आपके नाइन्थ क्लास का चैप्टर है उसमें पढ़ा होगा। फिलहाल क्वेश्चन पूछा है कि why is diffusion insufficient to meet the oxygen requirements of multicellular organism like human. तो वही बात हो जाएगी यहाँ पे जो मैंने बताई है, एक तो डिफ्यूजन कैसी प्रोसेस है, एक तो डिफ्यूजन स्लो प्रोसेस है, ठीक है, और दूसरा ह्यूमन की जो बॉडी है वो कंप्लीटली एनवायरनमेंट के कांटेक्ट में नहीं होती है डायरेक्टली, ठीक है, उसके जो कंप्लीट ऑर्गन है या जो कंप्लीट सेल है उसकी सभी सेल एनवायरनमेंट के डायरेक्टली कांटेक्ट में नहीं होती हैं, इसीलिए एक एक सेल तक हमें जरूरी चीजों को पहुँचाने के लिए एक ट्रांसपोर्ट सिस्टम की जरूरत पड़ेगी, ठीक है, या फिर ऑक्सीजन को भी पहुँचाने के लिए, ऑक्सीजन भी तो जरूरी है हमारे लिए, तो ऑक्सीजन को जरूरी बता दिया है मैंने, और ऑक्सीजन को बॉडी के एक एक हिस्से तक पहुँचाने के लिए डिफ्यूजन सफिशिएंट नहीं है, डिफ्यूजन सफिशिएंट नहीं है। तो पहले का आंसर आपको मिल गया। दूसरा क्वेश्चन क्या है, what criteria do we use to decide whether something is alive. कोई अलाइव है उसके लिए आपको क्या देखना पड़ेगा कि ये जिंदा है या नहीं है। देख लो, एक तो वो लोकोमोशन कर रहा होगा, उसके अंदर ग्रोथ हो रही होगी, ठीक है ना, ग्रोथ हो रही होगी, रेस्पिरेशन कर रहा होगा, ठीक है। तो ये सब चीजें हैं जिसके लिए, जिसको देख के हम बता सकते हैं कि ये अलाइव है या नहीं है। तीसरा question, what are outside raw materials, raw, ठीक है ना, raw, raw materials used by an organism. किसी भी ऑर्गेनिज्म के द्वारा कौन सा रॉ मटेरियल है जो वो यूज करता है बाहर से। तो देखो हम बाहर से क्या-क्या लेते हैं।
हम बाहर से क्या लेते हैं? हम बाहर से एक तो ऑक्सीजन लेते हैं, क्या लेते हैं? ऑक्सीजन लेते हैं। और बाहर से क्या लेते हैं हम? न्यूट्रिएंट्स लेते हैं, फ़ूड लेते हैं। तो ये हो जाएगा इसका आंसर, सिंपल है। अभी जस्ट इंट्रोडक्टरी पार्ट हम पढ़ रहे हैं, ज़्यादा डिटेल में ना जाएँ, ठीक है। न्यूट्रिशन क्या है उसको मैं डिटेल में बताऊँगा कल वाले LECTURE में। इसके बाद fourth question, what processes would you consider essential for maintaining life? मतलब ये पूछ रहा कौन कौन सी ऐसी प्रोसेस है जिसकी मदद से लाइफ मेंटेन करी जा सके। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, मतलब ये यही पूछ रहा है कि life processes होती कौन कौन सी हैं, तो को बता देना है भाई। देखो बस यही पूछा है life processes कौन कौन सी होती है, मैंने बताया था आपको life processes कौन कौन सी होती है, अगर आपको याद हो, मैंने बताया था ना यहाँ पे, ठीक है। न्यूट्रिशन बताया था, रेस्पिरेशन बताया था, ट्रांसपोर्टेशन बताया था, एक्सक्रीशन बताया था, ये बताया तो था मैंने अभी। तो यही वो प्रोसेस है जो लाइफ को मेंटेन करने के लिए क्या होती है, जरूरी होती हैं। और इसी के साथ आपके एनसीईआरटी क्वेश्चंस भी ओवर हो गए हैं। और कल हम पढ़ेंगे एनसीईआरटी क्वेश्चंस के बाद, कल का जो LECTURE होगा वो हमारा न्यूट्रिशन के ऊपर होगा, ठीक है। इसमें हम क्या क्या जानेंगे फटाक से बता देता हूँ। एक तो फादर जानेंगे, फादर ऑफ न्यूट्रिशन कौन है, और मैं बताऊँगा आपके न्यूट्रिशन के टाइप्स क्या क्या हैं, ऑटोट्रॉफिक, हेटेरोट्रॉफिक। ऑटोट्रॉफिक के कौन कौन से टाइप है वो बताऊँगा, और हेटेरोट्रॉफिक के कौन कौन से टाइप है वो बताऊँगा, ठीक है। और साथ में आपको ये भी बताऊँगा कि पैरासिटिज्म कितने तरह का होता है, हम्म, और मैं आपको ये भी बताऊँगा कि होलोजोइक न्यूट्रिशन कितने तरह का होता है, ठीक है। तो ये सब बातें हम डिस्कस कर रहे होंगे कल, तो कल के LECTURE को जरूर अटेंड करें और बहुत ही डिटेल में जाएँगे हम, ठीक है, बायोलॉजी के रिगार्डिंग, जिससे कि हमारे टोटल कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएँ और कोई भी हमारे सामने खड़ा हो हम उसके सामने अपनी नाक ना कटवाएँ, ठीक है। तो खत्म करते हैं इस LECTURE को और मिलते हैं आप लोगों से कल इसी चैनल पर, ठीक है भाई।